आज ये जवान रोडों पे भीक मांग रहे हैं कोई वकील इनका केस नहीं ले रहा सरकार के दबाव इतना है कि इनका जवानों केस लेने को थै आज हम भीक मांग के अपने वीविवद्चों गुजारा करने के लिए घुम रहा है काहिं से अच्छे दिन है काहें के अच्छे सट्रिक करी और पाकिस्तान पर बहुत सारी दावे करें हमने सर्जीकल स्ट्राइक आपने कर के जवणों के रहे हैं और वहीं सरकार कहरी कह रहे हैं कि हम एक की जगें चार सर ला रहे हैं या सरकार आपने यह किया वो किया फोज का वो काम है वो अपना काम करने दीजें लेकिन नहीं तो फिर क्यों जवानों कितनी हत्ता है और 700 जवान बिमारी से मर चुके इन्होंने क्या ध्यान दिये आज पैरा मिल्टरी के जवानों के आपको यह सवीधाय देंगे लेकिन कोई सव जवान आप बीमारी से मरे हैं तो क्या वहाँ पर सुरक्षा इंतिजामात या या उप्चार के कोई पूरे उक्ता जवात नहीं होते हैं हमारे पैरा मिल्टरी के जवानों को कोई भी होस्पिटल के शिविदा नहीं गोर्मेंट होस्पिटल मिले जाके डाल दिया जाता है जिए उसकी कोई जवाबदारी नहीं है सरकार की वो अपने पैसे से लाज कराता है आपने देखा होगा गोर्मेंट ने पीछे नक्सली हमला हुआ कहा था कि एक एक क्रोड देंगा आज उन जवानों के परिवारों से पुछवाभी तक पैंसिन तक नहीं मिला है तो सरकार स हम एक परसेंट भी दोसी हैं तो हमारे को हिंडिया गेट के सामने फांसी लगा दे हम तयार हैं जैसा कि आप लोगों ने देखा कि बिगर निर्पक्ष जांच के सरकार झाल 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 झाल